आप देख रहे हैं Technical Sanju First. आज के टॉपिक में आप लोगों को मोनोब्लॉक water pump के बारे में बताया जाएगा। यदि आप monoblock water pump three H P से ढाई एच पी, चार एच पी, पाँच एच पी तक खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, ठीक है। देखते रहना। और हमारे चैनल पे आप लोगों को पता है कि बहुत गिव अवे होता रहता है, क्या पता आप लोगों को भी मिले, कंपनी की तरफ से प्रोवाइड होता है। और तो आप लोगों को जितना यानी कोई भी water pump ख़रीदना हो गया तो यहाँ से ख़रीद सकते हैं, ठीक है। यांत्रा टूल से तेरह हज़ार छः सौ सोलह रुपये का मिल रहा है ये वाला monoblock pump. Three H P का है, बहुत ही अच्छा है, ज़बरदस्त है। आप सात दिन में इसे मंगा सकते हैं। डिलीवरी पेमेंट के अनुसार होगी, यानी चाहे कैश करें चाहे कार्ड करें, सब चल जाएगा, ठीक है। Monoblock water pump three H P का है। इसका जो मोटर है two point five into two inch inlet outlet दोनों है। मेड इन India का है। और टाइप बात करूँ तो सेंट्रीफ्यूगल है। मोनोब्लॉक पंप स्पीड जो इसका होता है 2880 आरपीएम का होता है। इनलेट आउटलेट डियामीटर का होता है ढाई इंच से और टू इंच तक इसका आउटलेट रहता है, आउटलेट, ठीक है। पावर सोर्स की बात करूँ तो इलेक्ट्रिक है। डिस्चार्ज की बात करूँ तो सेवन ट्वेंटी लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से पानी देता है। फेस की बात करूँ तो सिंगल फेस आता है। वोल्टेज की बात करूँ तो 220 वोल्टेज तक इसमें लगता है। फ्रीक्वेंसी की बात करूँ तो 50 हर्ट्ज तक होता है। और पावर मोटर का पावर जो है थ्री एच पी का है। कॉपर वाइंडिंग होता है इसमें। डिस्चार्ज जो होता है टोटल हेड इसका सत्तर से अस्सी फीट तक होता है और 25 मीटर इसमें मिल जाता है। नेट वेट की बात करूँ तो 45 किलोग्राम का होता है अप्रॉक्स। एप्लीकेशन में देखा जाए तो एग्रीकल्चर यानी खेतों के लिए यूज कर सकते हैं, अपार्टमेंट के लिए और प्रेशर बूस्टिंग के लिए और फाउंटेन के लिए आप कहीं भी इसे यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा है मोनोब्लॉक पंप। और इसका रिव्यू देखा जाए तो रिव्यू जो है बहुत अच्छा है, यानी चार स्टार तक पूरा एकदम फुल दिया है, सॉरी पाँच स्टार तक। और ये जो नया water pump देख सकते हैं, electric one H P agriculture pump दस हज़ार पाँच सौ रुपये का मिल जाएगा आपको। और ये मिलेगा ट्रेड India डॉट कॉम से मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा है। पावर सोर्स की बात करूँ तो ये जो है वन एच पी का है पावर और इसका इलेक्ट्रिक है। मोटर फेस की बात करूँ तो सिंगल फेस में आ रहा है और इंड यूज, इंड यूज है इसका एग्रीकल्चर के लिए। ऑटोमेटिक ग्रेड भी मिल रहा है इसमें। और ये वाला water pump देख सकते हैं, three phase supply, hundred percent copper, heavy heavy type, Pipe size five in sixty five into fifty M M का होता है, फाइव एच पी का है। इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये का पड़ रहा है। सत्रह परसेंट इसमें डिस्काउंट होके मिल रहा है, ठीक है। और इसको ई एम आई पे भी ख़रीद सकते हैं। डिलीवरी जो है जल इस एक हफ़्ते में हो जाती है इसका। और ये जो मिलेगा आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा, ठीक है। ब्रांड की बात करूँ तो जेनरिक है, कलर की बात करूँ तो मल्टी कलर में मिल जाएगा आपको, जो कलर आपको पसंद हो। मटेरियल इसमें कॉस्ट आयरन, बॉडी कॉपर का वाइंडिंग होता है। और स्टाइल में बात करूँ तो ओपन बेल सोर्स है, ठीक है, बहुत ही अच्छा है, तो आप इसको ले सकते हैं अपने, यानी एक छोटे मोटे किसान है, बड़े किसान है तो भी चलेगा। पैंतालीस सौ लीटर पर हावर की रेट से पानी देता है। तीस मीटर का इसका हेड सेक्शन होता है। वोल्टेज की बात करूँ तो 440 वोल्टेज तक इसमें मिल जाता है। मैन्युफैक्चर की बात करूँ तो इसमें वोल्वो पंप्स मिलता है, ग्रैप्स मिलता है, इंजीनियरिंग एंड सॉल्यूशन मिलता है, कोयम्बतूर से ये बिलोंग करता है। कंट्री की बात करूँ तो ये मोटर जहाँ बनती है इंडिया के अंदर ही बनती है। और आइटम का जो मॉडल होता है horizontal open well submersible pump, ठीक है, इसका मॉडल नंबर है horizontal open well submersible pump. और पैकेज में जो आता है three into twenty one into thirteen centimetre का है और फिफ्टी वन किलोग्राम का होता है। Asian B O B zero B J D six eight four five eight इसका एशियन होता है। और बहुत ही अच्छा water pump है, आप लोगों को ख़रीदना है तो बिल्कुल ख़रीद सकते हैं। अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सत्तानबे का पड़ेगा। टेड इंडिया डॉट कॉम से ये भी मिल रहा है, पैंतालीस पंद्रह से पैंतालीस मीटर हेड साइज होता है। वन एच पी का मोनोब्लॉक पंप है। देखा जाए तो 500 लीटर, 100 से 500 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से पानी देता है। बहुत ही अच्छा है। मोटर स्पीड जो होता है 12 आरपीएम का है। पावर सोर्स की बात करूँ तो इलेक्ट्रिक है। Motor horse power one HP का है। और मोटर फेस की बात करूँ तो सिंगल फेस में मिल रहा है। मैक्सिमम डिस्चार्ज फ्लो जो होता है 100 से 500 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से होता है। मैक्सिमम हेड 15 से 50 मीटर मिल जाता है आपको, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और 80 फीट तक इसे जो है इसका सेक्शन मिल जाता है, बहुत ही अच्छा है। ये देख सकते हैं water pump D, D R trading four H P का है। Speed ultra portable horizontal air cooler diesel engine pump set है। एग्रीकल्चर यानी किसानों के लिए बहुत ही अच्छा है। छब्बीस सौ आर पी एम का होता है। सिंगल फेस में आता है water pump. ये जो है आपको डीजल वाला मिल जाता है। यहाँ पावर जो है रेटिंग टू किलो वाट का होता है। पावर सप्लाई होता है इसमें, इसके अंदर 230 का। और मोटर जो पावर होता है, मोटर का हॉर्स पावर होता है एचपी, वो फोर एच पी का होता है।
डी आर ट्रेडिंग के नाम से ये जाना जाता है। और ये जो है मैग्नेटिक टाइप टाइप में होता है, एग्रीकल्चर जो यानी खेतों के लिए यूज होता है। और वाइट इसका जो कलर है वाइट और ग्रीन है। और ये बॉडी मटेरियल जो होता है आयरन का होता है। एडजस्ट स्पीड कर सकते हैं, यानी स्पीड को एडजस्ट कर सकते हैं। सिंगल फेस में मिल जाता है। इसका टोटल हेड साइज जो होता है छप्पन मीटर का होता है। सत्रह लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से पानी देता है, लेकिन सॉरी इसमें गलत लिखा है, इससे ज़्यादा पानी देता है, ठीक है। छब्बीस सौ आर पी एम का है भाई। पावर सप्लाई की बात करो तो 230 तक जाता है इसमें। फोर एच पी का मोटर है इसमें। साठ के जी का ये इंजन पूरा टोटल मिल जाता है। बहुत ही अच्छा है, तो आप लोगों को ख़रीदना है तो ये वाला ख़रीद सकते हैं, सस्ता भी है। और ये देख सकते हैं ग्यारह हज़ार नौ सौ नवासी रुपये का और क्रॉप टेन, ठीक है, क्रॉप टेन के नाम से जाना जाता है। थ्री इंच का है, पोर्टेबल water pump है, फोर स्ट्रोक इंजन मिल रहा है इसमें। और <clears throat> खेतों की खेती किसानी के लिए बहुत ही अच्छा होता है, एक नंबर का होता है। आप लोगों को लेना है तो ये ले सकते हैं। और six point five H P का है और बहुत ही अच्छा है। स्पेसिफिकेशन के बारे में देखा जाए तो बहुत ज़बरदस्त है। इसमें टाइप की बात करूँ तो सेंट्रीफ्यूगल के टाइप में आता है और एग्रीकल्चर के लिए यानी खेतों के लिए यूज होता है। मल्टी कलर इसमें मिल जाता है। बॉडी मटेरियल जो होता है कास्ट आयरन का होता है। एग्रीकल्चर यानी खेतों के लिए हाई राइज बिल्डिंग हो गया, प्रोसेस इंडस्ट्रीज़ हो गया, अपार्टमेंट हो गया, फिश फार्मिंग हो गया, रिमूवेबल वाटर लॉगिंग हो गया। आप कहीं भी इसे यूज कर सकते हैं, चाहे जहाँ हो। तो इंजन भी अच्छा है, इसका स्पीड जो है एडजस्ट कर सकते हैं। आपको इसमें 600 लीटर से 700 लीटर तक प्रति मिनट की रफ्तार से पानी देता है। पावर सप्लाई की बा, बात करो तो पेट्रोल वाला है और पावर रेटिंग जो होता है 4.8 किलो वाट का होता है। ये देख सकते हैं नया बलवान कृषि, बलवान कृषि के नाम से ये water pump जाना जाता है। W P thirty three R बहुत ही अच्छा है, आप इसको ले सकते हैं। लेना है तो फोर स्ट्रोक का इसमें इंजन होता है और जो इरिगेशन के लिए यूज कर, कर सकते हैं आप इसे खेतों के लिए यूज कर सकते हैं, तालाब में पानी यानी लगाने के लिए काम कर सकते हैं। बारह हज़ार दो सौ पचपन रुपये के मिल जाता है आपको। डिलीवरी जो है एक हफ्ते में हो जाती है, इसमें डिलीवरी का चार्जेस कोई लिया नहीं जाता। बहुत सस्ता पड़ रहा है, सिंगल फेस में मिल जाता है और power rating 5.20 kilowatt का है, 21 किलो वाट का है। और पावर सप्लाई जो होता है फ्यूल पावर्ड है, यानी डीजल से या पेट्रोल से चला सकते हैं। सेवन एच पी का मोटर इसमें मिल जाता है, बहुत ही अच्छा है। ब्रांड जो है बलवान कृषि है। मॉडल नेम तो आपने जाना है, नहीं जाना है तो फिर वापस बता देता हूँ, W P thirty three R, ठीक है। water pump है, थ्री इंच का है आउटलेट और फोर स्ट्रोक इसमें इंजन मिल जाता है। और irrigation, draining and fishing, पावर पावर पंप यानी कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। डायग्राम का इसमें टाइप मिल जाता है और रेड कलर में मिल जाता है। बॉडी मटेरियल जो होता है इसका एल्युमिनियम का होता है, बहुत ही अच्छा है। एल्युमिनियम भी अच्छा होता है, मजबूत होता है और ख़राब नहीं होता है जल्दी। ना इसमें जंग लगने की कोई डर रहता है कि हम इसमें जंग लग जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता और बहुत ही अच्छा है। तो आप लोगों को पता है एल्युमिनियम का जितना भी बर्तन होता है उसमें जंग नहीं लगता है, बल्कि वो पानी से थोड़ा बहुत होकर ख़राब हो जाता है लेकिन जंग नहीं लगता। बहुत ही अच्छा होता है। तो इसको लेना है तो ले सकते हैं दोस्तों। एक हज़ार लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से ये पानी देता है। टोटल हेड साइड जो होता है इसका तीस मीटर होता है। नेट क्वांटिटी इसमें आप सिंगल मंगा सकते हैं, सिंगल फेस में आ रहा है और थर्मल लोड भी इसमें प्रोटेक्टर जो होता है वो नहीं है। पावर जो होता है इसका फ्यूल पावर है, यानी डीजल या पेट्रोल से आप चला सकते हैं, यूज कर सकते हैं आपके अनुसार, आपको जैसी सुविधा हो। तो ये water pump बहुत ही अच्छा रहेगा। सात एच पी का वाटर है। Get free get free two engine oil bottle. आप इस इंजन को ख़रीदोगे तो दो ऑयल का बॉटल इसमें फ्री मिल जाएगा। और विड्थ की बात करूँ तो thirty eight point five centimetre है। हाइट का बात करूँ तो फोर्टी थ्री सेंटीमीटर का होता है। और इस इंजन का वज़न का बात करूँ तो बाईस के जी का इंजन होता है। सिक्स मंथ की वारंटी मिलता है कवरेज के साथ आपको, और सर्विस इसमें कोई नहीं लगेगा। कवर यानी जो कवर्ड का वारंटी होता है इंजन के अनुसार होता है। Water pump बहुत ही अच्छा है, आप लोगों को लेना है तो ले सकते हैं। और इसमें जितने water pump दिखाए मैंने बहुत ही अच्छे लिखा दिखाए हैं। ट्रेड India डॉट मार्क से, से दिखाया है और यांत्रा टूल से दिखाया है, फ्लिपकार्ट से दिखाया है। दो तीन जगह से उठा के water pump को आपको सामने शो किया है। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, ताकि आप लोगों को ऐसे ही वीडियो मैं हमेशा लेके आता रहूँ। देख सकते हैं जो water pump आपको दिख रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने बताया है लेकिन सजेशन नहीं किया होगा कि कौन सा water pump अच्छा रहेगा आपके लिए। मैं इसीलिए हमेशा कहता हूँ कि आप लोग हमें हमारे वीडियो को देखते रहिए और आपको समझ में ना आए तो दोबारा से देखिए, फिर भी ना समझ में आए तिबारा देखिए, ठीक है। और आप लोग बने रहिए, आप लोगों को हमेशा हमारे चैनल पे कोई ना कोई गिफ्ट मिलता रहता है। हमेशा आप लोग वीडियो देखते रहिए। और आप लोग एक यूट्यूबर हैं तो आप लोगों को एक खुशखबरी बता देता हूँ कि हम लोग जो है आपके चैनल को भी प्रमोट करते हैं और बिना पैसे का आप लोगों को जो है फ्री में यहाँ पर प्रमोशन भी मिल जाता है। तो प्लीज़ वीडियो को हमेशा देखा कीजिए, हमेशा हमारे पास नई नई वीडियो आती रहती है। क्या पता आपको किस कैटेगरी में वीडियो मिल जाए। तो चलिए thank you, अगली बार फिर मिलते मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।